दोस्तों बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपको आपका plumber specialist चैनल में। दोस्तों आज की इस video में यहाँ पे आप देख सकते हो ये सिस्टम का syphon है और ये ball cock है। दोस्तों ये दोनों जो है काफ़ी पुराना हो चुका है और ये जो है दोस्तों ख़राब हो चुका है रस्ट लगकर। और ये जो है मतलब one piece toilet का ये दोनों पार्ट्स है टॉयलेट सिस्टम का, जो मतलब टॉयलेट के साथ में जो सिस्टम आता है उसका ये पार्ट्स है। तो आज की इस video में दोस्तों अगर आपका टॉयलेट का ये सब ख़राब हो जाता है तो उसके बदले में आप नया कैसे लगा सकते हो इसके बारे में आपको जानकारी दूंगा। तो यहाँ पे आप देख लीजिए दोस्तों, ये जो है मैं ख़रीद कर नया लाया हूँ ये दोनों ball cock और इसका सिस्टम का ये syphon. तो ये सुपर फ्लो कंपनी का ये दोनों पार्ट्स है दोस्तों। यहाँ पे आप देख लीजिए ये वाला जो मतलब one piece toilet है इसमें मैं लगाऊंगा। तो यहाँ पे दोस्तों इसका syphon को चेंज करने के लिए मुझे ये जो टॉयलेट सिस्टम का साथ में लगा हुआ है इसको मुझे टॉयलेट से अलग करना पड़ेगा। तो अब देख लीजिए ये वाला syphon है, तो इसका ऊपर का ये किट को मैं सबसे पहले निकाल कर रख देता हूँ यहाँ पे। तो यहाँ पे इसका फ्लैशिंग किट खोलने के बाद में दोस्तों syphon का ये वाला नीचे वाला जो जामनट है इसको मुझे खोल कर इससे अलग कर देना है और इसको पुराने सिस्टम के साथ में मुझे नए से लगाना है और पुराना वाला भाग को खोलकर मुझे निकालना है। यहाँ पे अब देख लीजिए ये वाला syphon कुछ इस टाइप से काम करता है। जब आप फ्लैशिंग करते हो ये ऊपर की तरफ जाता है, उसके बाद में नीचे की तरफ आता है। आप देख लीजिए दोनों ऑलमोस्ट सेम है, लेकिन खाली कंपनी अलग अलग है यहाँ पे, लेकिन ये मैचिंग हो तो आसानी से लग जाएगा इस इंडियन जो one piece toilet है इसमें इसका syphon. तो अब देख लीजिए ये वाला को इसको मुझे खोलना है क्योंकि ये पुराना हो चुका है, इसमें अगर मैं लगाता तो लग जाता, लेकिन ये नया वाला भाग मुझे लगाना है यहाँ पे क्योंकि ये नया मैं ख़रीद कर लाया हूँ। दोस्तों उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, ये वाला जो दोस्तों मतलब ये सिस्टम इसके साथ में जो लगा हुआ रहता है तो इसको मुझे खोल कर निकालना पड़ेगा। यहाँ पे आप देख लीजिए ये दो स्क्रू रहता है यहाँ पे, अंदर से इसका नाट रहता है, तो इसको आपको क्या करना है दोस्तों खोल कर निकालना है। और उसके बाद में आपको ये सिस्टम का जो है ऊपर से आपको पकड़ कर निकालोगे तो ये वाला भाग टॉयलेट से अलग हो जाएगा और आपको उसके बाद में इसको लगाना है। तो ये दोनों एक साथ में आता है तो आपको ऐसे दो स्क्रू खोल कर निकालना है इसका अंदर का syphon का दोस्तों जो भाग को लगाने के लिए नीचे का। अब उसके बाद में यहाँ पे जो ये गैस्केट वाशर है यहाँ पे इसको मैं साफ़ कर रहा हूँ, जो कि इसके साथ में यहाँ पे दोस्तों रहता है, जिससे क्या फ्लैशिंग के समय पानी लीकेज नहीं होता है। अब इसका पुराना वाला जो syphon का उसको मैं निकाल लूँगा और ये नया वाला उसको लगाऊंगा। ये आप देख लीजिए पुराना लगा हुआ था तो इसको मैं नगा नया लगाऊंगा क्योंकि ये टॉयलेट मतलब syphon के साथ में ये वाला भाग आया है ऑलरेडी। तो यहाँ पे ये जो वाशर है ये भी ख़राब हो चुका है, यहाँ से पानी जो है लीकेज हो रहा था। तो आप देख लीजिए, तब मैं इसको अंदर से वाशर देकर पुश कर दूंगा और बाहर से उससे इसका जामनट लगाऊंगा। तो यहाँ पे इसको थोड़ा मैं पहले साफ़ कर लेता हूँ, अंदर कचरा वगैरह लगा हुआ है इसलिए। तो आप देख लीजिए अंदर से मैं वाशर देकर इसका नया वाला भाग जो है syphon का इसको पुश कर दूँ। अब मैं इसका दोस्तों नट को लगा दूंगा बाहर से जाम नट को।
अब देख लीजिए, उसके बाद में इसके साथ में एक पाना आया था, उसको देकर मैं अच्छे से टाइट कर देता हूँ ताकि वहाँ से पानी लीकेज ना हो जाए। अब देख लीजिए, ये पुराना खोलकर मैं नया वाला syphon का syphon का पार्ट्स को लगा दिया हूँ। अब मैं यहाँ पे इसका गैस्केट वाशर जो था इसको मैं ऐसे लगा दूँगा। उसके बाद दोस्तों नया वाला भाग लगाने के बाद में syphon का अब मैं सिस्टम को आप देख सकते हो ऊपर से रख दिया हूँ यहाँ पे। अब अंदर से इसका दो नट को मैं दोस्तों जैसे खोला था ऐसे मैं लगा दूँगा, आप देख लीजिए। और इसके साथ में आपको वाशर देना है, इसके साथ में एक वाशर आता है, तो वाशर और एक रबर वाशर और उसके बाद में एक दोस्तों इसका एसएस का वाशर आता है, दोनों को देकर आपको ऊपर से इसका इसको लगा देना है ऊपर से, और नीचे से इसका एक नाट आता है उसको देकर आपको ऐसे टाइट कर देना है। तो क्या ये दोस्तों सिस्टम अच्छे से बैठ जाएगा यहाँ पे। अब मैं इसका दोस्तों syphon को लगाकर आप देख लीजिए लॉक कर देता हूँ यहाँ पे, ये लग गया है, ये नया वाला syphon लग गया है। उसके बाद मैं यहाँ पे ये जो ball cock लाया था मैं इसको लगा दूंगा अभी। तो यहाँ पे इसका दोस्तों ball cock का एक किट को मैं ऊपर की तरफ पुश कर देता हूँ तो ये लग जाएगा यहाँ पे, आप देख लीजिए ऐसे।
साला plumber है क्या जाम है।
और उसके बाद में इसका ये वाला बॉल को आप दोस्तों अप डाउन करके लगा सकते हो, पानी का मिनिमम मैक्सिमम रख कर एडजस्ट कर सकते हो यहाँ पे ऊपर नीचे। आप देख लीजिए इस, इस टाइप से काम करेगा। तो ये लग गया है। अब यहाँ पे आप देख लीजिए दोस्तों, ये कैटलॉग में भी दिखाया हुआ है, इस टाइप से लगाना पड़ेगा आपको। तो उसके बाद मैं यहाँ पे बॉलकॉक का दोस्तों यहाँ पे जामनट और मैं वाशर खोल लेता हूँ। तो एक ऊपर से जाएगा वाशर और एक दूसरा जो वाशर नीचे से जाएगा यहाँ पे। दोस्तों video अच्छा लगता है तो video को एक लाइक जरूर करिएगा, आप लोग लाइक करना भूल जाते हो, जाते जाते लाइक करिएगा। और दोस्तों चैनल में अगर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा यहाँ पे। तो आप देख लीजिए अब अंदर से इसका मैं नाट को लगा दिया हूँ ball cock का, और उसके बाद मैं यहाँ पे इस टॉयलेट सीट को बिठा कर यहाँ पे दोस्तों पानी जो है चालू कर दिया हूँ। तो क्या है दोस्तों, अब जो है ball cock को मैं टेस्टिंग कर रहा हूँ। यहाँ पे आप देख लीजिए ये ball cock नया है तो ऑफकोर्स काम करेगा यहाँ पे और सक्सेसफुली काम कर रहा है। और उसके बाद मैं यहाँ पे इसका ऊपर का दोस्तों जो इसका ढक्कन है, इस one piece toilet का सिस्टम के साथ में आता है, इसको आपको एडजस्ट करने के लिए यहाँ पे इसका नीचे का एक बेल्ट जो दिया हुआ है यहाँ पे, मैं आपको अभी दिखाऊंगा। तो इसको आप ऊपर नीचे कर कर आपको सिस्टम के साथ में आपको आपको मैचिंग करना है। उसके बाद में इसको ऊपर का जो है फ्लैशिंग किट लगेगा। यहाँ पे आप देख लीजिए ये वाला भाग को आपको ऊपर नीचे करके आपको लेवल करना है। उसके बाद में ये जो वाला ढक्कन आपको लगाना है और उसके बाद में ये वाला भाग जो है लगा देना है आपको फ्लैशिंग किट। और ये जो है टॉयलेट का मतलब साथ में पूरा बैठ के रहना चाहिए। उसके बाद आपको ऊपर से इसका एक नट आएगा, इसको आपको टाइट कर देना है।
तो ये नट छोटा बड़ा के हिसाब से आपको वो बेल्ट से आपको ऊपर नीचे करना है ये वाला भाग को। अब देख लीजिए उसके बाद में इसका ऊपर का जो दो फ्लैशिंग ये किट है तो इसको आपको नाप कर एक बार देख लेना है कि ये पाइप जो है बड़ा छोटा होता है। तो उसके बाद में कितना आएगा उसके हिसाब से आपको नाप कर दोस्तों काट कर इसको बिठा देना है। तो आराम से दोस्तों ये फ्लैशिंग लेवल के साथ में हो जाएगा। तो अब अब देख लीजिए दोस्तों मैं आपको ये फ्लैशिंग करके बता रहा हूँ यहाँ पे ये सक्सेसफुली लग गया है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको video अच्छा लगा होगा। video अच्छा तो video like comment share जरूर करिएगा। मिलते हैं किसी दूसरे video के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।